मैं हूँ आपके साथ नमिता सश्टेव करकरम की सकड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपको रूबरू करवाएंगे करनाल हर्याना की एक ऐसे शोत करता से जिन्होंने फिश फार्मिंग में एक मिसाल कायम की है आईए देखते हैं जैसे कि आप सब जानते हैं कि करनाल एक ऐसा शेत्र है जो प्रचलित खेती पर निर्भर रहा है लेकिन पिछले कुछ वक्त में करनाल ने मचली पालन के शेत्र में भी अपनी अलग पहचान बनाई है इसका काफी हद तक श्रेज आता है पदमश्री से सम्मानित सुल्तान सिंग को में पुराओं को अपनीस वडिया सी में में प।टे से में प्टे पर खेड़ा है क्योंके यहां पर जो पूरा नॉर्थ इंडिया में मचली मचली कोई खतान भी नहीं था, कोई पालने का दो नाम ही नहीं लेता था तो मेरे गउंगा एक 500 रुपे पे मैंने अपने पटे पे लिया वो तलाब, पंचेती तलाब था उसमें मैंने NDRI KVK से 60,000 बच्चा लेकर डाला और जब मैंने इसमें से 1,5 साल के बाद हर्वेस्टिंग किया तो उसमें से 1,62,000 रुपे की मचली पैदा हुई तो उस जमाने में 1,62,000 रुपे बहुत ज़ादा होता था तो मैं भी खुद हरान हुआ भी इतना पैसा इस मचली के अंदर है तो इसको आगे क्यों नहीं बढ़ा जाए इस तरह पंजायत के तालाब से साल दर साल उनकी आमधनी बढ़ती गई सुल्तान सिंग के लिए फिश फार्मिंग मनाफे का सौदा साबिद हो चुकी थी अब उन्होंने मचली पालन के कारोबार को आगे बढ़ाने के बारे में सोचा गाउं के अन्य तालाबों को लीस पड़ लिया और अपनी पंजर पड़ी जमीन पर भी मचली पालन के बारे में सोचा पांच एकड जो लैंड है मेरी ये सुरू में मेरा जो था तो ये कलर बूमी था इस पे हम कभी भी जमीन पे कोछ भी पैदा नहीं करते थे इस पे सिर्फ ढंगर चगाने का काम करते थे और वो एक तरह से हमारे पांच एकड जो लेंड है वो खुड़ा पड़ी थी तो उसको उपर मैंने यही सोचा इसके उपर हम मचली का बीज पैदा करना सुरू करें फिश फार्मी को आगे बढ़ाने के लिए मचली के बीजों की जरूरत होती है जिसे सुल्तान सिंग, कोलकाता एवं दूसरे अन्य शेहरों से लाते थे लेकिन एक लंबी दूरी को तैगर के करनाल तक मचली लाने में अनेक समस्याओं का सामना करना पड़ता था पहली समस्या ये थी कि आधे से अधिक बीज मर जाते थे जिससे आर्थिक नुकसान तो होता ही था साथ ही आविशकता अनुसार बीज उपलब्ध नहीं हो पाते थे तो उन्होंने ये निश्चे किया कि क्यों न हम खुद मचली के बीजों का भी उतपादन शुरू कर दें इस तरह से उन्होंने मचली की ब्रीडिंग भी शुरू करवाई मचली पालन के कारुबार में सुल्तान सिंग को एक बेहतर अनुभव प्राप्त हो चुका था बाजार की डिमांड को भी वो बेहतर तरीके से समझने लगे थे जिससे बाजार की जरूरत के मताबिक मचली की अलग-अलग विराइटी का उतपादन भी उन्होंने आरंब कर दिया इस तरह कुछी वर्षों में उनके तालाबों में मचली की अनेक प्रजातियां देखने को मिलने लगी अब उनके तालाब में रोहू, कतला, कतलाबाज, जींगा, रव, मिर्गल, ग्रास कार्प, सिल्वर कार्प, कौन कार्प, देशी मंगूर जैसी तमाम तरह की मचलीयां देखी जा सकती थी सुल्तान सिंग की मचली पालन का वियफसाई अब रफतार पकड़ने लगा था पनपने और आगे बढ़ाने में सफल हो रहे थे, जिससे उनके मचली पालन के वियफसाई ने एक अलगी तरह की तेजी पकड़ ली थी सुल्तान सिंग के मचली कारोबार में इजाफा होने से इसकी मांग दूर दूर तक होने लगी ऐसे में उन्हें अपने तालाब के क्षेतर फल को बढ़ाना पड़ा कहने का मतलब कि उन्होंने एक के बाद एक अनेक तालाब खुदवाए और अपने कारोबार को आगे बढ़ाया साल दर साल जैसे जैसे मचली की मांग बढ़ती गई सुल्तान सिंग का मचली का कारोबार भी बढ़ता गया और इसी अनुपात में तालाब का क्षेत्र फल भी बढ़ता गया। नए तालाबों की खुदाई हुई और इसमें फ्रेश बीज डाले गए। इस तरह मचली की पैदावार में बढ़ोतरी होती गई। इन सब के बावजूद सुल्तान सिंग को एक बात अकसर खटकती थी कि हरियाना के लोग मचली खाने के प्रती ज्यादा आकर्शित नहीं होते हैं जबकि इसमें अनेक प्रकार के विटामिन और प्रोटीन उपलब्ध हैं। इससे खाना अनेक प्रकार से लापकारी है। इसी बात को ध्यान में रखकर सुल्तान सिंग ने लोगों में जागरुकता लाने का निश्चे किया। इस तरह धीरे धीरे लोगों को वो जागरुक करने लगे। अचे कि हर्यान के आम लोगों की थाली तक मचली पहुंचने लगी। लोगों ने इसमें रोची दिखाई। उन्हें नए स्वाध का अनुभव हुआ और पोशन की प्राप्ति का एक माध्यम भी प्राप्त हुआ। स्वाद और सेहत की प्राप्ति के लिए मचली एक बेहतर माध्यम साबित हुआ। स्थानिय किसानों ने मचली पालन से होने वाले फायदों को भी महसूस किया। अब इन किसानों ने अपनी परंपरागत खेती के साथ साथ एक निश्चत क्षेत्र में मचली पालन भी आरंब कर दिया। सुल्तान सिंग से प्रेरीत होकर हर्याना में अब तक लगभग सौ से अधिक किसान मचली पालन का पेशा अपना चुके हैं। कि सुल्तान सिंह से स्टाटिंग में बीज लिया और अपने तलाब में डाला जो लीज पिलिया था उसमें बहुत अच्छा कल्चर हुआ और उसके जैसे उसके साथ कमाई का साधन बढ़ा ना और इच्छा हुई और कहीं जगे फिर तलाब लिया हमने पंचैत के वहां भी बह है यह लिज आट साल के लिए स्टार्टिंग में डाना सुरू किया कि जैसे कि सपान ले बार से सुल्तान सिंह से भीया जैसे कलकत्टा से मगाया और अब दूसरी वैच्छरी उन से भी निया तो उनका पट्रेक्शन बड़ी अर अच्छा रहा सभीगा तो में और ज्यादा मैंने भी इनको देखकर दूसरे गाह में तलाब लिया है लीज पर अक्सर में यहां से बच्चा ले जाता हूं इनके पास से कहीं अच्छे चिपराइटी बनाते हैं और मेरे को भी बहुत मुनाफ़ा हो रहा है मानिये परधान मंत्री जी ने मई के महिने के अंदर मई 20 में परधान मंत्री मतश्य संपन्दा योजना स्कीम लाउज की है 20,050 क्रोण की स्कीम है पूरे देश में लागू है इसमा हरियना स्केट भी सामिल है इस स्कीम में जो पहले इस स्कीम जो काम कर रही थी उस स्कीम का नाम था, Blue Revolution, निली करांटी स्कीम, वो रिप्लेस कर दीगी, उसका स्थान इस स्कीम में ले लिया है, और वो निली करांटी जो परधान मंत्री का सपना था, वो परधान मंत्री मतर्षय संपदा योधना स्कीम के माध्यम से ही देश के अंदर निली करांटी आएगी, और इस स हर्याना के लिए डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट हैं, इसमें किसानों की नीजी जमीन में तलाब खुदाई है, ग्राउट पॉंड्स, रीरिंग उनट्स भी हैं, जो फिंगर लिंग या सीड तियार करने की हैं, और इसमें कुछ न्यू टेक्नलोजी इंफूजन का भी जिसके अंदर RAS लगाना, री सर्कुलेटरी एक्वाकल्चर सिस्टम है, बायोफलोक है, और्नमेंटल रीरिंग उनट्स हैं, और कुछ इन्फरास्टेक्चर से सम्मन्दित भी बेनिफिसरीज को हैं गुणवत्ता युक्त बीजों और मचली की अलग-अलग वैराइटी उपलब्द होने से, सुल्तान सिंग ने मचली प्रासंसकरण उद्योग लगाने के बारे में सोचा, इसके लिए बैंक से उन्होंने रण लिया, और मचली प्रासंसकरण उद्योग को चालू किया इस उद्योग से अब वो 35 तरह के प्रोड़क्स तयार करते हैं और इन सभी प्रोड़क्स की बाजार में काफी मांग है इस उत्योग में फिश फिंगर, फिश कटलेट, फिश बर्गर, फिश टिकका, बटर फिश मसाला आदिनाम से फिश प्रोडक्स तयार किया जाता है अगर मैं बात करूँ जीमिदारों की और मचली पालकों की, तो मचली पालकों के घर जीमिदारों से अच्छे हैं, क्योंकि जितना पैसा वो मचली के अंदर कमा रहे हैं, इतना पैसा उनको जीमिदार, इसमें खेती में नहीं है सुल्तान सिंग के फिश प्रोडक्ट की डिमांड दिनों दिन बढ़ती गई अब हरियान के साथ साथ देश के अलग-अलग हिस्सों में उनके प्रोडक्ट की सप्लाई की जाने लगी उनके प्रोडक्ट की लोगप्रियता कैनाडा तक पहुंची आजकर उनके बेटे बिबिन कैनाडा में फिश पाइट का आउटलेट चला रहे हैं इसके अंदर हमने एक आर्टिफिचल एंवायरमेंट बनाया हुए ब्रीडिंग के लिए क्योंकि मचली का प्रजनन का तरीका है वो यह एक मचली बरसाद के अंदर ब्रीड करती है और चलता हुआ पानी होना चीए तो हमने मचली के लिए एक ऐसा मोसम बनाया भी मचली को लगे वो नदी के अंदर या किसी समुदर के अंदर गूम रही है और उपर से कृत्री में वर्षा हो रही है मलब स्प्रिंकलर इरिगेशन टाइप का जो सिस्टम होता है जिसको हम रेंफॉल बोलते हैं वो हमने फिश बाइट प्रोड़क्ट और ताजी मचलियां सौधी अरब भी पहुंचने लगेंगी आविशक दस्तवे संबंधिक कारवाही पूरी हो चुकी है बस इंतिजार है उस दिन का जब फिश बाइट सौधी अरब के साथ साथ अन्य देशों में भी अपनी धूम मचाएग सुल्तान सिंग मचली पालन के व्यवसाई के शेतर में एक जाना माना नाम बन चुके है अब अपने राज्य के अलावा देश के अलग-अलग हिस्सों में भी उनके तालाव से मचलियां जाती है इतना ही नहीं उनकी मचलियों के बीज भी वहाँ सपलाई किये जाते हैं सु सुल्तान सिंग द्वारा चलाया जा रहा फिश फार्मिंग मौडर्न तक्नीक से बेहत किफायती तरीके से की जाती है जिसमें लागत कमाती है। संसाधनों का इस्तिमाल कम होता है और उत्पादन अधिक होता है। इस तरह प्रकृती का कम से कम दोहन होता है। परिया वरन की सुरक्षा बनी रहती है और आम लोगों को पोशन से युक्त और स्वादिष्ट और गैनिक उत्पाद राप्र होता है। सुल्तान सिंग की फिश फार्मिंग विधी किस तरह से परिया वरन के अनकूल है और कम पानी में भी अधिक मचली की बैदावार की संभावना होती है। इसे समझने के लिए उनके जल संग्रहन और विस्थापन विधी को जानते हैं। दरसल यह जो सिस्टम है कम जगा में कम पानी में प्रोडक्शन जादा जेने वाला सिस्टम है। अब इसमें अम जितनी मचली डालते हैं। जितना यह बाइव फिकल इसका फीड का उता है। जो इसमें आटोमेटिक बाहर निकलता है। जो इसमें बच जाता है वो उदर मचीन इंगी है। वो इसको साफ कर देती है। तो इस तरिके से जो 12 एकड की लेंड हम बाहर मचली पैदा करते हैं। तो सबसे बड़ी बात यह है कि इसके अंदर हम जो बार मचली हमारी सरदियों के टेम में ग्रोह नहीं कर सकतें, तो उन्ह मचली को उठा चलाब से यह उन्ह नहीं दाल लेते हैं, ताके वो सरदी से बचा होके और उसके यहां पर पूरी फ़सल हो सके, क्योंकि जब भी हम कुसि भी तरीके से भूज कर सकते हैं नीला क्यडी के छोटे से गाउं बुटाना में 1963 में जन में सुल्तान सिंग ने अपने निरंतर प्रयास से उत्तर भारत में पहली मचली बीज हैचरी का निर्मान किया. इस हैचरी से तैयार बीजों को अन्य राजियों में भेजना शुरू किया और अपने गाउं को एक राश्टिये पहचांग दिलाई. राजिस्थान और महराष्ट में बड़े बड़े डैम पट्टे पर लेकर मचली पालन के क्षित्र में एक नई बुलंदी को हासिल किया. अपने फार में आधोनिक प्लांट के माध्यम से कांटा रहित मचली उत्पाद तैयार किया जाता है. इसके अलावा क्वालिटी टेस्टिंग लेप की मदद से उपभूगताओं को गुणवक्ता युक्त उत्पाद भी दिया जाता है. फिश फार्मिंग के क्षित्र में 35 फर्षों की लगातार, मेहनत और अनुसंधानों के आधार पर सुल्तान सिंग ने अपनी एक नई पहचान बनाई है. फिश फार्मिंग ने अपने आपको रूल मॉडल के रूप में स्थापित कर चुके सुल्तान सिंग अब तक 20 हजाल लोगों को निशुर के पशिक्षन दे चुके हैं. उनकी उच्च तक्नीक विधी को जानने और फिश फार्मिंग के हुनर को सीखने के लिए वेग्यानिकूल के साथ साथ देश के कौने कौने से चादर भी आते रहते हैं. उनका काम शुरू करवाता हूँ. तो अभी पिछे हमारे पूरे हर्याने में एक ट्रेनिंग का प्रोग्राम चला था और स्टेट गुवर्मेंट ने वो ट्रेनिंग मुझे दी थी. उसमें 900 लोगों को मैंने ट्रेन किया 3 मिने के अंदर. उनका रहना खाना 3-3 दिन की ट्र प्रेनिंग थी वो. उनको सर्टिविकेट दोवारा. क्योंकि अब गुवर्मेंट की एक नई स्कीम आई थी जिसको हम कहते है री सर्कुलेटिंग सिस्टम. रास. अब रास जो मैंने लगाया है ये लोगों की जूरत के मताबिक लगाया है. क्योंकि आने वाले टेम में पा सर्कुलेटिंग सिस्टम है. तो उसमें हम पानी कम यूज करते हैं, जगा कम यूज करते हैं, प्रोडक्शन हम तीज गुना ज़्यादा करते हैं. 22 जिला हमारे हरियाना में हर जिले के अंदर जिलास्तर के ओपर किसानों को प्रसिक्षन दिया जा रहा है, मोटिवेट किया जा रहे, डाइवर्सिफिकेशन और इस व्यवसाय के तरफ जुडने के लिए. पलस विज्यापन से, प्रचार मादम से, इलक्टोनिक, प्रिंट म प्रसिक्षन देते हैं, उसकी जमीन का चुनाव में हम मदद करते हैं, सेलेक्षन और पॉंड में, और जो भी फाइनेंशल हल्प चाहिए, उसका हम प्रोजेक्ट त्यार करवाते हैं, फाइनेंशल हल्प चाहिए, तो उसको बैंक में हम अपना केस बेढ़ देते हैं, और जो सेंक्सेंट लोन होगा, उसके उपर हम ये प्रोजेक्ट अपरूर करवाया है, उसके अंदर सबसीडी का भी हमने कंपोनेंट रख्या है, सबसीडी देते हैं, और अगर कोई किसान ये चाहिए कि मैंने लोन नहीं लेना, मैं अपनी फाइनेंस से, खुद के अपनी अगर मैं लगाँगा, तो उसको हम सबसीडी उससे जो खर्चा एक्शल होगा है, उसके उपर हम सबसीडी देते हैं ऐसा माना जाता है कि असभल होने की अनेक वज़े होती हैं, लेकिन सभल होने की कोई वज़ा नहीं होती लेकिन सुल्तान सिंग ने अपनी सची लगन, बेहतर समझधारी, जो कि मुठाने की ख्षमता और अपनी निष्ठा से ये साबित कर दिया कि यदि आप में भी ये बाते हैं, तो आप भी काम्यावी की बुलंदियों को चू सकते हैं सुल्तान सिंग ने पूरी मेहनत और पूरे ज़जबे के साथ अपने काम को आगे बढ़ाया और काम्यावी की एक नई कहानी लिख टा ली उनकी काम्यावी को अलग-अलग संगर्टनों से सम्मानित किया गया और उन्हें पुरस्क्रित किया गया अगरी कफरिश्क्र पंड बड़ा सेक्टर है उसमें डेरी फार्मिंग भी आ है फ्ल्स एक्टिविटीइगज भी है फूल की खिती भी है डेरी फार्मिंग भी है पोल्ट्री भी है लेकिन फिस्तिरी जेक ऐसा सेक्टर ता जिसको नहीं लाइक करते ते इसको हमने इतनी दूर तक पोचाया है इस सेक्टर को मैं ज़्यादा निक एता हाज हर याने का पूरे इंडिया में हर गोह में हर आदमी मचली पणने को kाम करने का दिल करता है अब छोटे छोटे सिस्टम लगा करके हर आदमी को हर तरीके के हम इसका मचली की टेक्नोजी दे के हम घर घर में मचली का काम करवाना चाहते हैं यही मेरा एक उदेश्या है और यही मैं देश के लिए काम करता रहूँगा और आगे बढ़ता रहूँगा अब तक सुल्तान सिंग को अनेक पुरसकार और सम्मान प्राप्थ हुए हैं जिन में से कुछ इस प्रकार हैं जग जीवन राम कुरसकार Quality Summit Award Best Incomebency Award प्रगति शील किसान Award Best Fish Farmer Award Best Innovative किसान Award के अलावा अनेक सम्मान प्राप्थ हुए हैं मारव सोभाग्य इस जिले में के सुल्तान जी सी जिला के पड़ायस हैं बुटाना गाउं पैसिल निलोखेडी के रहने वाले हैं वो बाई च्वाइस इस प्रोफेशन में आये और बहुत पहले उन्नी सो ट्राशी में होनोंने गाउं के तलाबों से पना वेवसाय किया था उ अजरी के बाद उन्हें प्रोसेसिंग का काम किया प्रोसेसिंग के बाद उन्हें आरेस का काम किया और नहीं जो जो नएन आयाम उनके उपर वो काम करते रहते हैं और उनसे प्रेड़ना का हमें यह है किसान इस जिला का या प्रोसी जिला का अगर हो तो हमारे पास सुल्ता उससे देखके उसकी एकस्पोजर जाके और वो देखते हैं कि एक किसान इतना काम कर रहा है और पदमशरी मिल गया तो उन दूसरे किसानों को इस वैवसाय से जुड़ने के लिए सुल्तान जी के मादम से एक प्रेड़ना मिलती है कि सुल्तान जी अच्छा पैसा कमा रहे हैं अच्छा नाम कमा रहे हैं तो हमारी एक एक एकस्पोजर जो है इस एरिया का या सराउंडिंग का पूरा हरियान का यह उन देश का कहें तो एक एकस्पोजर मिलता है सुल्तान जी को देखके हाल ही में भारस सरकार के चौथे सबसे बड़े नागरिक सम्मान बद मुश्री से इन्हें सम्मानित किया गया है यह सम्मान इनकी उपलब्धियों की एक ऐसी स्विक्रिती है जिससे हमारे किसान हमेशा पिरना पाते रहेंगे और करनाल के नीला खिडी तहसील का बुटाना गाउं अपने पर गौरब महसूस करेगा पदमशीरी मिला है मेरे को पता भी नहीं था यह किस तरीके से अपलाई होता है किस तरीके से दिया जाता है यह खुद ही गौर्मिट ने मुझे एक लैटर के दुआरा बताया भी आपको पदमशीरी दे रहे हैं तो मैं बहुत जादा खुश हुआ क्योंकि द्यात के एरिये में यह चीज़ें नहीं आती यह फर्ष टेम इस सरकार ने पहली दफ़ा यह गौँ तक पदमशीरी पहुचाने का काम किया है हम इस सरकार के बहुत हवारी हैं साथ में पूरे देश के हवारी हैं यह हमारे को इस देश में से पदमशीरी के लिए चुना गया बच्पन के दिनों से ही सुल्तान सिंग का मचली पालन के प्रती जुकाफ और उनकी निरंतर लगन ने उन्हें जिस मुकाम तक पहुचाया है वो उससे कहीं ज्यादा के हगदार है उनका यही उत्सा उन्हें उनके मंचाहे मुकाम तक ले जाएगा ऐसा हमें विश्वास है अगले एपिसोड में आपको परिचित करवाएंगे एक नए शोद करता के शोद से तब तक हमें दीजिए अनुमती नमस्कार